आज के समय में मोबाइल फोन हमारी लाइफ की जरूरत बन चुका है। हम बिना मोबाइल के एक पल भी नहीं रह सकते हैं। बच्चों से लेकर बूढ़ों तक फोन की ऐसी लत लग गई है कि कोई भी फोन के बिना थोड़ी देर भी नहीं रह पाता। मोबाइल फोन हमारे लाइफ का एक हिस्सा बन चुका है। चाहे गांव हो या शहर, बच्चा हो या बूढ़ा, उम्र कोई भी हो और जगह कोई भी हो, सबके हाथ में स्मार्टफोन नजर आएगा। जाने दिन में हम कितनी बार अपने मोबाइल फोन को देखते हैं। स्मार्टफोन ने एक और जहां लोगों की जिंदगी काफी आसान बना दी है और इसकी मदद से लोग तकनीक से जुड़ते जा रहे हैं, वहीं इसका हद से ज्यादा इस्तेमाल लोगों को नुकसान भी पहुंचाता है। खासतौर पर अगर बात छोटे बच्चों की करें तो ज्यादा स्मार्टफोन का इस्तेमाल करने से वो कई बीमारियों के शिकार बन सकते हैं। आज का समय ऐसा आ गया है कि नवजात बच्चा भी कुछ महीनों में मोबाइल फोन का आदी बन जाता है। माँ बाप भी अपने बच्चे को चुप कराने के लिए उसे फोन या टैबलेट दे देते हैं। ऐसा करना बच्चे को कुछ देर के लिए चुप जरूर करा देता है, लेकिन इस आदत की वजह से बच्चे में कई शारीरिक परेशानियां पनपने लगती हैं। एक रिसर्च में ये बात सामने आई कि जो बच्चे ज्यादा देर मोबाइल फोन में लगे रहते हैं उनमें बैक पेन, आंखों की समस्या, खराब पोस्चर, माइग्रेन आदि की परेशानियां जल्दी आ जाती है। फोन के ज्यादा इस्तेमाल से बच्चों की नींद पूरी नहीं हो पाती, जिससे वो चिड़चिड़े हो जाते हैं। कई बच्चे डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, तो कोई फोन चलाने के लिए इतना आदी हो जाता है कि फोन नहीं मिलने पर खाने पीने से मना करने लगते हैं। आजकल ज्यादातर बच्चे फोन की लत का शिकार होने लगे और इसका असर उनकी मेंटल ग्रोथ के साथ साथ फिजिकल ग्रोथ पर भी पड़ने लगा है, क्योंकि बच्चे फिजिकल एक्टिविटीज को छोड़कर फोन का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं। ये सब तो हो गए फोन के नुकसान। अब सवाल ये है कि इसमें पेरेंट्स को बच्चों को समझाने के लिए क्या करना चाहिए और कैसे अपने बच्चों को समझाना चाहिए। बच्चों को फोन की लत से दूर रखने के लिए पेरेंट्स को अहम जिम्मेदारी लेनी होगी। इसके लिए उन्हें खुद फोन से दूर रहना चाहिए। दरअसल बच्चे कोई भी आदत अपने माता पिता से ही सीखते हैं। ऐसे में अगर पेरेंट्स खुद फोन का ज्यादा इस्तेमाल करेंगे तो इसका सीधा असर बच्चों पे होगा। इसलिए पेरेंट्स को फोन का कम इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा उन्हें बच्चों के साथ बातें करनी चाहिए, खेलना चाहिए। साथ ही उन्हें बच्चों के साथ आउटडोर एक्टिविटीज पर भी ध्यान देना चाहिए। और अगर बच्चा बार बार फोन की जिद करे तो उसके माइंड को डाइवर्ट करना चाहिए। ज्यादातर पेरेंट्स फोन का इस्तेमाल करने पर बच्चों को डांटने लगते हैं, लेकिन ऐसा करने से बच्चे अग्रेसिव हो जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो इस समस्या से निजात पाने के लिए पेरेंट्स को बच्चों से प्यार से बात करनी चाहिए और अगर बच्चा फोन की ज्यादा जिद करे तो उसके नुकसान बताने चाहिए और प्यार से समझाना चाहिए। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।